गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, आज मैं हिंदी में आप लोग को वाक्य बनाना बताऊंगी। ठीक है बेटा? तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। नंबर वन नंबर वन में क्या है? अ में आ की मात्रा आ, म, आम। आम से आपको वाक्य बनाना है। तो चलिए देखिए मैं क्या यहाँ पर राइट कर रही हूँ। अ में आ की मात्रा आ, म, आम। आम मीठा है। म में बड़ी ई, ठ में आ की मात्रा मीठा। म में बड़ी ई, ठ में आ की मात्रा ठा, मीठा है। ह में ऐ की मात्रा, आपको यहाँ पर दो रेफ लगाना है। ह में ऐ की मात्रा है। और जब वाक्य के लास्ट में बेटा एंड में आपको क्या करना है, पूर्ण विराम लगाना है। इस बात को आप हमेशा याद रखेंगे। जब वाक्य खत्म हो जाता है तो लास्ट में हम लोग पूर्ण विराम लगाते हैं। तो आम कैसा है? आम मीठा है। नंबर टू में क्या है? अ, ख, ब में आ की मात्रा बार, अखबार। तो हम लोग क्या बनाएंगे? अखबार पढ़। अ, ख, ब में आ की मात्रा बार, अखबार पढ़। पढ़ कैसे राइट करोगे? प और ढ लिखना है, उसके नीचे आपको एक बिंदी लगा देना है। तो ये हो जाएगा अखबार पढ़। चलिए आगे देखिए। ह में आ की मात्रा हा, थ में बड़ी हाथी। हाथी से हम क्या बनाएंगे? ह में आ की मात्रा हा, थ में बड़ी हाथी। हाथी क्या खाता है? ईख खाता है। तो आप ईख कैसे लिखोगे? बड़ी ई और ख, ईख। ईख गन्ना को बोलते हैं, ठीक है। हाथी ईख खाता, ख में आ की मात्रा खा, त में आ की मात्रा ता। हाथी ईख खाता है। हमें ऐ की मात्रा है, हाथी ईख खाता है। और लास्ट में पूर्ण विराम। नेक्स्ट है प, हमें छोटी ई, य में आ की मात्रा या, पहिया। पहिया जो होता है चक्का को बोलते हैं, व्हील को बोलते हैं। व्हील कैसा होता है? उसका क्या होता है? वो गोल होता है। तो पहिया कैसा होता है? पहिया गोल होता है। तो आप कैसे राइट करोगे? प, ह में छोटी ई, य में आ की मात्रा या, पहिया गोल होता है। ग में ओ की मात्रा गो, ल, गोल ह में ओ की मात्रा हो, त में आ की मात्रा ता। पहिया गोल होता है। हमें आपको ए की मात्रा लगाना है, दो रेफ लगाना है और लास्ट में आपको पूर्ण विराम लगाना है। पहिया गोल होता है। नेक्स्ट है स में बड़े उ की मात्रा सूरज सूरज। आप यहाँ क्या राइट करोगे? स में बड़े उ की मात्रा सूरज सूरज निकल आया। न में छोटी ई नी क ल, सूरज निकल आया। अ में आ की मात्रा आ, य में आ की मात्रा या, सूरज निकल आया। चलिए आगे देखते हैं। म छ ल में बड़ी ई, मछली। मछली से क्या वाक्य बनाओगे बेटा? मछली तैर रही है। म छ ल में बड़ी ई, मछली तैर, त में ए की मात्रा तैर तैर। मछली पानी में तैरती है ना, तो मछली तैर रही, र ह में बड़ी ई रही है। हमें ए की मात्रा आपको दो रेफ लगाना है। मछली तैर रही है। और वाक्य के अंत में लास्ट में हम लोग पूर्ण विराम लगाते हैं। एक सीधा आपको लाइन खींचना है। नेक्स्ट है त में छोटी की मात्रा ती, त ल में बड़ी ई, तितली। त में छोटी की मात्रा ती, त ल में बड़ी ई, तितली। तितली कैसी है? तितली सुंदर है। सुंदर कैसे राइट करोगे? स में छोटे उ की मात्रा सु और उसके ऊपर आपको बिंदी लगानी है। द र, तितली सुंदर है। हमें दो रेफ लगाएंगे ऊपर तो बन जाएगा है। तितली सुंदर है और यहाँ पर आपको पूर्ण विराम। नेक्स्ट है अ में आ की मात्रा आ ल स, आलस। आलस मत कर। अ में आ की मात्रा आ ल स, आलस मत मत कर कर, आलस मत कर। हम लोग को आलसी नहीं बनना है, हम लोग को मेहनती बनना है, हम लोग को मेहनत करना है। आलस आप लोग को नहीं करना है, तो आलस मत कर। नेक्स्ट है गाय। ग में या की मात्रा गाय गाय। गाय क्या खाती है बेटा? ग में आ की मात्रा गाय गाय घास खाती है। तो घास कैसे लिखेंगे? घ में आ की मात्रा घा स, घास। गाय घास खाती है। ख में आ की मात्रा खा, त में बड़ी खाती, उसके बाद है।
हमें ऐ की मात्रा है, गाय घास खाती है और आपको पूर्ण विराम लगाना है। नेक्स्ट है बादल। ब में आ की मात्रा बा, द, ल, बादल। आप क्या राइट करोगे? ब में आ की मात्रा बा, द, ल, बादल काले हैं। क में आ की मात्रा का, ल में ए की मात्रा ले, बादल काले हैं। उसके बाद वाक्य के अंत में क्या लगाते हैं? पूर्ण विराम लगाते हैं। आप लोग हिंदी की कॉपी में इसे खूबसूरत हैंडराइटिंग में राइट करोगे, गुड हैंडराइटिंग में राइट करोगे बेटा, और इसको याद करोगे। Thank you.